Feroz Khan का अभी हम जिंदा है ये डायलॉग बहुत ही पॉपुलर है। इनफैक्ट वो जब तक थे तब तक भी अपनी लाइफ को बहुत ही जिंदा दिली से जीते थे। फिर भले ही उनकी फिल्में हो या फिर उनकी पार्टीज हो, उसमें कहीं ना कहीं Firoz Khan का टच हमेशा नजर आता था। और अगर कोई भी चीज़ उनकी मर्जी के खिलाफ होती है या हटकर होती है तो वो ये बात बर्दाश्त नहीं करते हैं। और इसी तरह से एक बार जब Firoz Khan की मर्जी के खिलाफ कुछ हुआ तो उन्होंने हंगामा खड़ा कर दिया। कब Firoz Khan ने ये हंगामा किया, क्यों Firoz Khan की मर्जी के खिलाफ कुछ हुआ और कैसे Firoz Khan ने सबको बता दिया कि अगर उनकी मर्जी नहीं चलेगी तो फिर यही होगा। ये बात तब की है जब Firoz Khan एक फिल्म बना रहे थे। इस फिल्म को प्रोड्यूस वो कर रहे थे, डायरेक्टर भी वो थे, फिल्म में एक्टर भी वो थे, साथ ही उनके साथ उनके बेस्ट फ्रेंड vinod khanna भी इस फिल्म में थे। इसके अलावा जीनत अमान, शक्ति कपूर और अमजद खान भी इस फिल्म का हिस्सा थे। ये फिल्म थी Qurbani. Firoz Khan ने जिस दिन इस फिल्म को अनाउंस किया था उस दिन एक बहुत बड़ी पार्टी रखी गई थी। ये पार्टी थी मुंबई के ओबरॉय होटल में, जिसे अब द ट्राइडेंट के नाम से जाना जाता है। जिस दिन ये पार्टी थी उस दिन Firoz Khan ने होटल स्टाफ को साफ इंस्ट्रक्शन दे दिए थे कि ये पार्टी टॉप की बॉलीवुड पार्टी होनी चाहिए, इसमें जो भी शराब परोसी जाएगी वो सिर्फ और सिर्फ फॉरेन ब्रांड्स ही होंगी। Firoz Khan इस दिन बहुत खुश थे, वो अपनी फिल्म की लॉन्चिंग कर रहे थे और बहुत ही हाई प्रोफाइल ये पार्टी थी। इंडस्ट्री के बड़े-बड़े एक्टर्स इस पार्टी में मौजूद थे। अपनी इस पार्टी के लिए Firoz Khan ने बहुत तैयारी की थी और पार्टी अच्छी भी चल रही थी। पार्टी की शुरुआत अच्छे से हुई, लोगों को फॉरेन स्कॉच परोसी जाने लगी और पार्टी का मज़ा धीरे-धीरे बढ़ता रहा। लेकिन इस पार्टी के मज़े में तब प्रॉब्लम आ गई जब Firoz Khan को पता चला कि होटल स्टाफ ने पार्टी के फर्स्ट राउंड में फॉरेन स्कॉच परोसी, सेकेंड राउंड में भी फॉरेन स्कॉच ही परोसी, लेकिन तीसरे राउंड में जब होटल स्टाफ को लगा कि लोगों को पता नहीं चलेगा, नशे में होंगे, तब होटल के स्टाफ ने इंडियन ब्रांड्स परोसना शुरू कर दिया। Firoz Khan को इस चीज़ के बारे में उनके एक दोस्त ने बताया और जब Firoz Khan को ये बात पता चली तो वो बर्दाश्त नहीं कर पाए। इनफैक्ट Firoz Khan को जाना जाता है उनके गुस्से के लिए और उस दिन वहीं पर पार्टी में Firoz Khan को इतना ज़्यादा गुस्सा आया कि वो भूल गए कि इस पार्टी के होस्ट वो ही हैं, उनकी, उन्हीं की फिल्म की लॉन्च पार्टी है और उन्होंने वहीं पर बार में तोड़फोड़ कर दी।
इस दौरान सभी स्टाफ वहां पर इकट्ठा हो गया और तब Firoz Khan को रोकने की कोशिश की, लेकिन Feroz Khan एक शर्त पर रुके कि जितने भी इंडियन ड्रिंक्स परोसी है उन सभी को जब तक फॉरेन ड्रिंक्स से रिप्लेस नहीं किया जाएगा तब तक Feroz Khan इसी तरह से तोड़फोड़ करते रहेंगे। फाइनली होटल स्टाफ ने अपनी वो गलती मानी, उन्होंने फिर से फॉरेन ड्रिंक्स परोसी और फाइनली Feroz Khan की वो पार्टी तब जाकर सक्सेसफुल हुई। हालांकि आगे जाकर Feroz Khan ने अपनी इस पार्टी के साथ-साथ होटल में जो भी बार के अंदर तोड़फोड़ की थी उसका बिल भी भरा था। वेल, Feroz Khan की फिल्में तो हैं ही जिनके लिए उन्हें याद किया जाता है, लेकिन ये ऐसे कुछ किस्से हैं जो ज़रा हट के हैं, जो हमेशा हमारी इस Bollywood इंडस्ट्री में याद रखे जाएंगे। कब की और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे Bollywood की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.